ऑनलाइन हब 2022 में आपका स्वागत है दोस्तों। तो आज का एक नया टॉपिक है आपके लिए, जो ट्रेड टेस्ट हैं आपके, जो वाशरमैन के ट्रेड टेस्ट हैं, उनके क्या क्या पूछे जा रहे हैं। एक दो तीन सितंबर में जो भी पूछे गए हैं, ऑल सेंटर की बात कर रहा हूँ मैं, जितने भी सेंटर थे उन, उन उसमें से क्या क्या पूछे जा रहे हैं। हम कुछ भाइयों से जैसे मैं बात किया हूँ, बात करने पर जो पता लगा है मैं आपको वो चीज़ें प्रोवाइड करवा रहा हूँ कि ताकि जितने भी हमारे दोस्त भाई और नेक्स्ट कैंडिडेट और नेक्स्ट डेट में जो जाने वाले हैं तो उनको ये जो क्वेश्चंस हैं इसलिए बताया जा रहा है कि वो अपना तैयारी कर कर ही जाएं अपने घर से, क्योंकि अगर ये तैयारी नहीं करके जाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग ट्रेड टेस्ट में बाहर हो रहे हैं। आप देख रहे हैं बैच नंबर वन में देख रहे हैं सौ में पैंतालीस लोग पास हुए थे, जिसमें ट्रेड टेस्ट चालीस ही पास हो पाए। बैच नंबर टू में तीन सौ में एक सौ अस्सी, अस्सी, एक सौ अस्सी में अस्सी ही ट्रेड टेस्ट लड़के पास कर पाए। तो इसलिए हम चाहते हैं कि आप लोग अगर उतनी दूर जा रहे हैं, मेहनत करके जा रहे हैं, तो आप लोग ट्रेड टेस्ट पास करिए। अब मैं बता दूं कि जो पहला क्वेश्चन था, कपड़े की पहचान करना। कपड़े की पहचान कैसे करते हैं, क्या है आपको आपको पहचानना है, और कपड़ों के पहचान के नाम भी होने चाहिए आपके दिमाग में। जैसे मैं काटन, खादी, ऊनी, पॉलिस्टर, कश्मीरी, मखमल, नायलॉन, ये कई तरीके के जो कपड़े हैं इनके नाम भी आपको बताने पड़ेंगे वहाँ पे। आपका जो दूसरा नंबर का क्वेश्चन है, आपको कपड़ों को धोने का तरीका पता होना चाहिए। वॉशिंग मशीन से भी पता होना चाहिए कि वॉशिंग मशीन में कपड़े किस प्रकार से धोए जाते हैं। पहले ऑन वॉशिंग मशीन को ऑन करने के लिए क्या करना पड़ता है, ये सब जानकारी आपके पास होना चाहिए। मशीन से किस प्रकार से धोना चाहिए, मशीन से किस प्रकार से धोना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए कि कपड़ा ख़राब भी ना हो और अच्छे से धुल भी जाए। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, कपड़ों को फ़ोल्ड कैसे करते हैं। अगर कपड़ा फ़ोल्ड करना होगा तो आप कैसे करेंगे, किस प्रकार से करेंगे, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आपको कपड़ा दे दिया जाएगा फ़ोल्ड करने के लिए, आप फ़ोल्ड करके दिखाना पड़ेगा आपको। पाँच नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि कपड़ों को बनाने के लिए फाइबर्स का उपयोग किया जाता है। ये ये पूछा गया था कि किस किन चीज़ों का उपयोग किया जाता है, तो फाइबर का। अब उसमें पूछा कि कितने तरीके के फाइबर्स के प्रयोग किया जाता है, तो हम ये तीन लिखे हुए हैं, natural fibre and synthetic fibre and polysynthetic fibre. ये आपको पता होना चाहिए।
और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आते हैं वॉशिंग पाउडर के नाम। आपको वॉशिंग पाउडर के मान जो धुलने वाले सरफ होते हैं जो घर में आप लोग यूज़ करते हैं, आप लोगों को पता ही होगा कि अपने कपड़े किस प्रकार से धोते हैं और कौन सा सरफ आपके लिए बेस्ट होता है और किस कपड़े के लिए कौन सा अच्छा सरफ होता है, ये आपको जानकारी होना चाहिए। अब तो सर्फ सर्फ का नाम भी आपको याद होना चाहिए, जैसे सर्फ एक्सेल हुआ, रीन हुआ, घड़ी, व्हील, ऐसे टाइट करके हैं। ये जो भी आपके पाउडर के नेम हैं, जो वॉशिंग पाउडर के नेम हैं, वो आपको पता होना चाहिए। वॉशिंग पाउडर सॉप, आपको वॉशिंग पाउडर के सॉप एक आता है, उस जो सुगंधित होता है कि कुछ कपड़ों में जैसे सुगंध लाने के लिए उनका प्रयोग किया जाता है, तो इनके भी नाम आपको याद करके जाने हैं, दिमाग में रख लेने हैं ये चीज़ें कि कुछ भी आपसे ये पूछा जा सकता है। आप अगर जानकारी लेकर जाएंगे घर से तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। अगला क्वेश्चन बताऊं तो washing liquid name, washing liquid name पूछा है कि मतलब वॉशिंग पाउडर का जो ए, जो पाउडर हो गया तो वो उसी तरीके से एक लिक्विड आता है, तो उनका एक जो भी लिक्विड का नाम होगा उनको आप जैसे याद कर लेना है। सर्फ एक्सेल का भी एक लिक्विड होता है, रीन का भी लिक्विड होता है, वेनिस लिक्विड भी होता है, तो इस तरीके के कई लिक्विड आते हैं, आपको ये देख लेना है। वॉशिंग मशीन में कपड़े किस प्रकार से धोने चाहिए ये आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये आपको पता होना चाहिए कि वॉशिंग मशीन में किस प्रकार से कपड़े धोया जाता है। वॉशिंग मशीन के सभी पार्ट्स के नाम आपको याद होने चाहिए। वॉशिंग मशीन के जितने भी पार्ट्स हैं उनके नाम याद होना चाहिए। आपको अगर नहीं मिल रहा हो तो आप वॉशिंग मशीन गूगल में सर्च करिएगा, washing machine all parts, parts name जैसे भी कुछ लिखेंगे आपको वहाँ से पार्ट्स का नाम पता चल जाएगा। कुछ हम आपको नीचे भी बता सकते हैं। शर्ट को कितनी बार फोल्ड करना चाहिए, तो वहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा था तो वहाँ पे बताया गया कि पाँच बार फोल्ड करना चाहिए। प्रेस करने के बाद कितनी बार मोड़ा जाता है, अगर कोई कपड़ा आप प्रेस करते हैं तो उसको कितनी प्रकार कित मतलब कितनी बार मोड़ कर उसे फोल्ड किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। किस कपड़े को प्रेस करना चाहिए, मतलब कहने का मतलब है कि किस कपड़े को किस तरीके से प्रेस करना चाहिए। यहाँ कहने का मतलब यही था कि किस कपड़े को किस तरीके से प्रेस करना चाहिए। कुछ ऐसे कपड़े होते हैं जो कि कम टेम्परेचर पे और कोई कपड़े ऐसे होते हैं जो ज़्यादा टेम्परेचर पे प्रेस किए जाते हैं। तो ये भी वही लिखा हुआ है कि प्रेस टेम्परेचर कपड़े अकॉर्डिंग, मतलब किस कपड़े कपड़े के अकॉर्डिंग ही टेम्परेचर रखना चाहिए। तो कुछ आपसे पूछा जा सकता है कि इस कपड़े को आप किस टेम्परेचर में रख कर आप प्रेस कर करेंगे। वॉशिंग फार्मूला पूछा गया था कि जो वॉशिंग फार्मूला है वो क्या है, तो N A two C O three है, ये आपको याद होना चाहिए।
अब बात करूँ तो सभी प्रकार के केमिकल के नाम आपको याद होने चाहिए जो कपड़े में यूज़ किए जाते हैं, जो धोने के पर्पज़ से होते हैं या जिस भी पर्पज़ से होते हैं, वो जो कपड़े के ही मेंटेनेंस में आते हैं, वो केमिकल के सभी नाम आपको याद होने चाहिए। कपड़े धोने के सभी टूल्स के नाम आपको, जिस कपड़े जब धोने में जो भी आपको सामग्री लगती है उनका नाम पता होना चाहिए। ब्रश, साबुन, जो भी आपके पास जो टूल्स लग रहे हैं उनके नाम आपको याद होना चाहिए। वॉशिंग मशीन में एक साथ कितने कपड़े धो सकते हैं, वॉशिंग मशीन में एक साथ आप कितने कपड़े धो सकते हैं, ये आपको जानकारी होनी चाहिए कि आप ये तो नहीं कि आप एक मतलब एक वॉशिंग मशीन में जितनी क्षमता, कुछ तो क्षमता होगी उसकी, उसी हिसाब से आपको देख लेना है कि हाँ जितनी भी क्षमता हो वॉशिंग मशीन में, वहाँ पे आपको यही बताना है कि वॉशिंग मशीन में मतलब पूछा गया कि वॉशिंग मशीन में कितने कपड़े धो सकते हैं, तो जो भी होगा दो चार छः आप वहाँ पे बताइएगा। कपड़ों को किस तरीके से सुखाना चाहिए ये आपको नॉलेज होना चाहिए कि किसका किस तरीके से आपको कपड़ों को सुखाना चाहिए। मशीन के जो पार्ट्स आपसे पूछा गया था ऊपर, आपको ये बता दूं कि कुछ ऐसे पार्ट्स मैंने नोट किए हैं और कुछ आप गूगल में सर्च कर लीजिएगा। Washing machine rolls and drain, water well valve, rubber sheet set, pipe होता है आपको पता ही है, मेटल टॉप लोड होता है, गियर बॉक्स होता है। कुछ और पार्ट हैं जो आप मैं लिखा नहीं हूँ, आप गूगल में सर्च कर लीजिएगा। फ़ौजी ड्रेस को प्रेस कैसे करते हैं, प्रेस कैसे करना है, फोल्ड कैसे करना है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछे जा रहे थे कि फ़ौजी ड्रेस को प्रेस कैसे करते हैं, फौजी ड्रेस को फोल्ड भी कैसे करते हैं, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात कि अब मशीन तो आ गया है, मशीन के हिसाब से धुलना ये भी जानकारी होनी चाहिए। तो वहाँ पे आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि हाथ से कपड़े धोने की आप विधि बता दीजिए कि आप पहले क्या करेंगे फिर उसके बाद क्या करेंगे, तो ये सब जानकारी आपके पास होना चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ कि ये चीज़ वॉशरमैन के लिए सबसे बेस्ट क्वेश्चंस मैंने कई कैंडिडेट से पता करके लाया हूँ जो क्वालिफाई हैं। तो इसलिए मैं यही सोच रहा हूँ कि जितने भी हमारे कैंडिडेट्स हैं अच्छे से याद कर कर और पढ़कर घर से जाएं। इतनी दूर जब जा रहे हैं आप तो मेहनत से आप वहाँ पर पास होकर आए। आज के लिए बस इतना ही। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।